तीन साल की बच्ची की की चाकू से हत्या। मेरठ में मामा की बारात में आई तीन साल की बच्ची का पहले किया किडनैप और फिर शमशान में ले जाकर उसकी हत्या कर दी। आपको बता दें कि बारात में बहुत देर तक बच्ची ना दिखाई देने पर उसके पिता ने आसपास के लोगों से पूछताछ की। जैसे ही बच्ची नहीं मिली तो उसके पिता ने पुलिस में रिपोर्ट लिखवाई और पुलिस ने बच्ची को खोजना शुरू कर दिया। आपको बता दें कि बच्ची मंगलवार को रात तीन बजे एक शमशान घाट में मिली। बच्ची जब मिली थी तो उसकी बॉडी पर कोई भी कपड़े नहीं थे और बच्ची के सर के बाल भी नोचे हुए थे। ऐसे में रेप की आशंका लगाई जा रही है। फिलहाल पुलिस ने बच्ची की बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा हुआ है। आपको बता दें कि बच्ची अपने मामा की बारात में गांव दितावली में आई हुई थी। वो गाजियाबाद की रहने वाली थी। जैसे ही पुलिस ने उसके माता पिता से पूछताछ की तो उसके पिता ने बताया कि उसकी किसी से भी कोई भी विवाद नहीं था। उसने अपनी बच्ची को अपने बेटे की बराबर में एक चारपाई पे लिटाया था और वो वॉशरूम के लिए चला गया था। उसकी पत्नी दुल्हन के साथ बिजी थी। जब वो वापस लौट के आया तो उसकी बेटी वहां पर नहीं थी, लेकिन बेटा वहीं पे फोन चलाता हुआ उसे दिखाई दिया। उसने अपने लोगों को जोड़ा और बेटी को खोजना शुरू किया। उसने आसपास के घरों को खटखटाया और पूछा तो लोगों ने बताया कि जोर जोर से एक बच्ची के चिल्लाने की आवाज आ रही थी। उसने दोबारा एक और घर में जाके खटखटाया और पूछा उसने, तो उस घर के लोगों ने भी कहा कि जोर जोर से बच्ची के चिल्लाने की आवाज आई, लेकिन हमें ये नहीं पता कि वो बच्ची कहाँ गई। पुलिस ने पूछताछ की और सीसीटीवी फुटेज वगैरह चेक करी तो गांव के तीन लोगों को पकड़ा। फिलहाल पुलिस गांव के तीनों लोगों से पूछताछ कर रही है और इस मामले की जांच में लगी हुई है। जैसे इस मामले के बारे में कुछ पता चलेगा तो हम आपको आगे की जानकारी जरूर देंगे।